मैं सरकार देते ये किनारे। कट्टा कट्टा सरकार दे ये कट्टा इधर बीच में डाल रही है।
मैं नहीं एक्सेप्ट नहीं करूंगा।
वही घरवा में के ना तोरे औकात हो निकाल दिए। ते हमके ना कर लेकिन ते हो घरवा में से नहीं निकाल पाइबे।
नहीं करूंगा मैं। मैं नहीं करूंगा।
अरे।
दोस्तों, मालती चौहान के अंतिम संस्कार में vishanu Raj को मालती चौहान के गांव वाले और उनके फैंस नहीं जाने दिए, आखिर क्यों? इतना ही नहीं दोस्तों, इसके बाद vishanu Raj ने जो कुछ भी किया है वो सबको झकझोर के रख दिया है। दोस्तों, मैं आप सबको बता दूं कि इस वीडियो में सब कुछ बताऊंगा आप लोगों को कि कैसे मालती चौहान के अंतिम संस्कार में vishanu Raj को क्यों नहीं जाने दिया। दोस्तों, आप लोग इस वीडियो को पूरा देखते रहे, मैं आप लोग को सब कुछ बताऊंगा कि आखिर मालती चौहान के अंतिम संस्कार में vishanu Raj को क्यों नहीं जाने दिया है और इसके बाद जो है vishanu Raj ने जो कुछ भी किया है वो सब कुछ मैं आप लोग को इस वीडियो में एक एक कर बताऊंगा। तो जैसे कि दोस्तों आप लोग जानते हैं vishanu Raj और मालती का जो झगड़ा था वो कई महीनों से चल रहा था और vishanu Raj पैसे के लालच में malati chauhan को काफ़ी टॉर्चर करते रहता था और झगड़ा भी करते रहता था। पैसे के लालच में आके vishanu Raj ने अपने मालती के दूसरे यानी किसी और से शादी करवा दिया ताकि यूट्यूब पे काफ़ी ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज आ सके। लेकिन malati chauhan ऐसा नहीं चाहती थी, उसको अपने पति का प्यार चाहिए था। लेकिन malati chauhan ये समझती थी, लेकिन malati chauhan के पति जो है vishanu Raj वो ब-, बिल्कुल ये सब नहीं समझते थे कि malati chauhan vishanu Raj से कितना प्यार करते हैं। लेकिन मैं आप सबको बता दूं दोस्तों कि vishanu Raj बस पैसे के लालच में एक दूसरे व्यक्ति से malati chauhan का शादी करवा देता है और malati chauhan को ये सब बिल्कुल पसंद नहीं था। इतना ही नहीं दोस्तों, मैं आप सबको बता दूं कि इसके तुरंत बाद ही कुछ दिन बाद ही malati chauhan अपने आप को इस दुनिया से अलविदा कह देती है और vishanu Raj जो है देखते ही देखते बहुत खुश हो जाते हैं। दोस्तों, ये सब जो vishanu Raj का जितना किए कराया हुआ था वो सब malati chauhan के गांव वाले को पता चल जाता है और malati chauhan के कुछ फैंस को भी पता चल जाता है और ये बात इतना ज़्यादा वायरल हो जाता है कि vishanu Raj को malati chauhan के अंतिम संस्कार में ही नहीं जाने देता है। इसके बाद जो है vishanu Raj जो है वो काफ़ी रोने लगता है। वो कहता है कि ये मेरी पत्नी है और मैं आप इसको अंतिम बार देखना चाहता हूँ और इसके अंतिम संस्कार में भी जाना चाहता हूँ। लेकिन malati chauhan के फैंस जो है वो बिल्कुल इस बात से को इनकार कर देता है कि ये इसका पति है और यह शायद ये इसका पति होता तो इस तरह से malati chauhan के साथ ऐसा ना करता। तो यही कारण था दोस्तों कि malati chauhan के अंतिम संस्कार में vishanu Raj को नहीं जाने दिया। तो क्या कहना चाहते हो दोस्तों, malati chauhan के अंतिम संस्कार में जो vishanu Raj को नहीं जाने दिया है उसके फैंस और malati chauhan के गांव वाले ने तो सही किया है या फिर गलत, आप लोग कमेंट करके हमें सीधा-सीधा बता सकते हैं। तो यही था हमारे आज के वीडियो में। वीडियो आप लोग को थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इसे और लोगों में शेयर करें। धन्यवाद।